Hello everyone, this is Sakshi Vishnoi and welcome to Magnet Brains. एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलते हैं फोर टू ट्वेल्थ क्लास तक के सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस बिल्कुल free of cost. So students, अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम पढ़ेंगे सेंट्रल बैंक। ओके, इसके पहले हमने कमर्शियल बैंक अच्छे से समझ ली, कमर्शियल बैंक क्या होती है, उनके क्या फंक्शंस होते हैं। अब हम देखेंगे सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक जैसा कि एक जनरल सेंस में आप लोगों को पता है क्या है, हमारी इंडिया की कौन सी सेंट्रल बैंक है, तो वो है R B I. And R B I के गवर्नर कौन है, तो वो हैं श्री शक्तिकांता दास, राइट। ये नेम आप लोगों को याद होना चाहिए, पता होना चाहिए। ये एक बहुत ही जनरल सी चीज़ है, बहुत ही कॉमन सी चीज़ है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, कि इतनी चीज़ें तो पता होनी चाहिए कि आपके कौन मिनिस्टर्स हैं, आपके गवर्नर कौन है आर बी आई के, ये सारे ये सारी चीज़ों का, ये ये सारे नेम्स का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। ओके, सो, अब सेंट्रल बैंक के क्या काम होते हैं, सेंट्रल बैंक क्यों होती है, ये सब कुछ हम पढ़ेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं students. Central bank is an apex body. Apex का मतलब क्या हो गया, एक सुप्रीम बॉडी है भाई, कि उन्होंने जो बोल दिया वो बिल्कुल बस वो उन्होंने जो बोल दिया वो हमें मानना पड़ेगा। अगर कोई इश्यू है तो उनसे बात कर लो, वो ठीक कर देंगे। जैसे सुप्रीम कोर्ट है, राइट, वैसे ये क्या है, हमारी सुप्रीम बॉडी है। अब बैंक्स की सुप्रीम बॉडी हो गई हमारी सेंट्रल बैंक, ठीक है। So central bank is an apex body that controls, operates, regulates and directs the entire banking and monetary structure of the country. देखो कमर्शियल बैंक और सेंट्रल बैंक के बीच का डिफरेंस। कमर्शियल बैंक में हमने क्या पढ़ा था कि जो डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं और जो लोन्स देते हैं एक जनरल पब्लिक को, वो होती है हमारी कमर्शियल बैंक्स, ठीक है। अब सेंट्रल बैंक में हम क्या देख रहे हैं, सेंट्रल बैंक का क्या मतलब है, वो एक बॉडी जो कि कंट्रोल कर रही है, ऑपरेट कर रही है, रेगुलेट कर रही है और डायरेक्ट कर रही है पूरे एंटायर बैंकिंग सिस्टम को कि कैसे काम करना है, वो कौन करता है, हमारी सेंट्रल बैंक करती है, ठीक है। तो सेंट्रल बैंक एक सबसे ऊपर वाली जो हमारी एक बैंक है वो हो गई, ठीक है। So it is known as apex or supreme body as it occupies the topmost position in the monetary and banking system of a country, ठीक है। क्यों हम सेंट्रल बैंक को सुप्रीम बॉडी या फिर एक अपेक्स बॉडी बोलते हैं, रीजन क्या है, because वो सबसे टॉप पर है भाई, उन्होंने जो बोला है वो सही है, वो एक पत्थर की लकीर है, वो हमें मानना पड़ेगा, राइट। अगर हमें कोई भी रेगुलेशन करने हैं, अगर हमें अपनी बैंक चलानी है तो हमें सेंट्रल बैंक के अंडर ही काम करना पड़ेगा। ओके, जैसे कि देखो कंपनीज होती है स्टूडेंट्स, तो वो जो उनके एक्ट्स होते हैं, जो भी पर्टिकुलर कंपनीज एक्ट वगैरह हैं, उनके अंडर ही उन्हें सारा काम करना होता है। वो उन जो पर्टिकुलर जो लीगल रेगुलेशंस हैं उनके बाहर कुछ भी नहीं कर सकते, है ना। सेम केस यहाँ पे सेंट्रल बैंक का है कि सेंट्रल बैंक ने जो बोला है वो सारी बैंक को करना पड़ेगा, जितने भी छोटी छोटी कमर्शियल बैंक्स है सबको उनकी बात माननी पड़ेगी। ओके, Central bank जो होती है वो हर एक कंट्री में होती है, हर एक डेवलप्ड कंट्री में होती है जहाँ पर ये पूरा बैंकिंग सिस्टम चलता है, ठीक है। हर एक कंट्री में सेंट्रल बैंक के अलग अलग नेम होते हैं। जैसे कि इंडिया में क्या है, Reserve Bank of India, okay. अगर यू एस ए की बात करूं तो वहां पर क्या है, वहां पर है फेडरल रिजर्व बैंक। तो ये अलग अलग जो हैं, अलग अलग कंट्री में अलग अलग जो हैं नेम्स हैं सेंट्रल बैंक के, ठीक है। लेकिन अगर सबके हमें याद नहीं है, हम तो सिर्फ इंडिया का याद रख रहे हैं, उतना ही काफ़ी है। तो इंडिया का याद रखो और बाकी के सब जगह आप लोगों को पता होना चाहिए कि सेंट्रल बैंक होती है, okay. So all the financially developed countries have their own central bank. India's central bank is Reserve Bank of India or R B I, ठीक है। R B I was established in April one nineteen thirty five. ये डेट जो है ये याद रखो, ये जो चीज़ें होती हैं ये याद होना ज़रूरी है। ये एक बहुत ही जनरल सी बातें हैं जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। कब स्टैब्लिश हुई हमारी R B I? April first, April one nineteen thirty five में, ठीक है। Under Reserve Bank of India Act passed in nineteen thirty four. nineteen thirty four में एक एक्ट पास हुआ था और नाइनटीन थर्टी फाइव में जो है हमारी जो आरबीआई है वो स्टैब्लिश हुई थी, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर इमेज आप देख रहे हो ये क्या है, ये हमारी आरबीआई का लोगो है। लोगो हर एक पर्टिकुलर कंपनी का होता है, ये चीज आप लोगों को पता है। वैसे ही सेम हमारी जो आरबीआई है, जो सेंट्रल बैंक है, उनका ये पर्टिकुलर लोगो है, ओके। सो ये था एक सेंट्रल बैंक के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन और सेंट्रल बैंक का काम क्या होता है वो हमने देखा, ठीक है। अब I hope कि आप लोगों को इसका मीनिंग तो समझ में आ गया होगा कि सेंट्रल बैंक का क्या मतलब है। Now central bank के क्या क्या फंक्शंस होते हैं, ठीक है, वो हम समझते हैं। देखो सेंट्रल बैंक का होना ज़रूरी है because हमने उसकी डेफिनेशन में देखा कि जो सेंट्रल बैंक होती है वो ऑपरेट करती है, वो रेगुलेट करती है, वो पूरे एंटायर बैंकिंग सिस्टम को संभालती है, उसे कंट्रोल करती है, राइट। तो इसलिए सेंट्रल बैंक का होना तो बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो सारी चीज़ें तो ठीक है, कुछ अगर हम डिफाइंड फॉर्म में अगर उसके कुछ हम फंक्शंस देखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, राइट। तो क्या फंक्शंस होते हैं हमारी सेंट्रल बैंक के वो हम देखते हैं। सो, ये पर्टिकुलर कुछ फंक्शंस हैं: currency authority, banker to the government, bankers bank and supervisor, controller of money supply and credit, custodian of foreign exchange reserve. वैसे तो ये सारे जो हमारे फंक्शंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन पर्सनली मुझे ये वाला जो हमारा पर्टिकुलर फंक्शन है controller of money supply and credit, ये बहुत पसंद है। इसमें ना बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें पता चलती है कि अच्छा ऐसे हमारी इकोनॉमी वर्क करेगी, इस पर्टिकुलर वे से कब हमारे जो इंटरेस्ट रेट है वो इंक्रीज हो जाते हैं, कब इंटरेस्ट रेट डिक्रीज हो जाते हैं, ये सब कुछ हम जब ये पढ़ेंगे ना controller of money supply and credit, इसमें पढ़ेंगे कि कैसे सेंट्रल बैंक जो है वो पूरा जो हमारा मार्केट है उसमें मनी कितना जाना चाहिए, जो मनी सप्लाई है उसे कैसे कंट्रोल करती है, वो हम पढ़ेंगे इसके अंदर, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट उनके टूल्स होते हैं, वो टूल्स को हम देखेंगे क्या क्या होते हैं। Now students, इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम सिर्फ ये जो तीन है हमारे इन्हें कवर करने वाले हैं। ये जो पर्टिकुलर है हमारा controller of money supply and credit, इस पर इंडिविजुअल एक वीडियो बनाऊंगी मैं, ओके, जिसके थ्रू आप लोगों को वो सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो, because उसमें बहुत सारे टूल्स हैं तो उन सारे टूल्स को पढ़ना भी ज़रूरी है, उनके इम्प्लीकेशंस को पढ़ना भी ज़रूरी है, इसलिए जो हम हैं उसे एक नेक्स्ट हमारे जो लेक्चर होगा उसमें कवर करेंगे। अभी हम सिर्फ इतने जो हैं हमारे currency authority, banker to the government and bankers bank and supervisor, इसे कवर करेंगे, ठीक है ना। अगर इसका हम थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कशन देख लें तो ज़्यादा बेटर होगा। करेंसी अथॉरिटी का मतलब क्या हो रहा है, हमें पता है स्टूडेंट्स की जो हमारी कंट्री होती है या जो सारी कंट्रीज होती है उसमें जो करेंसी का जो प्रिंटिंग चलती है, राइट, नोट कहाँ से बन के आ रहे हैं, तो वो एक सेंट्रल बैंक ही बनाती है। ओके, सेंट्रल बैंक जो है वही कंट्रोल करती है कि कितनी करेंसी बननी चाहिए, कितनी नहीं बननी चाहिए, कहाँ कहाँ पर उनके ऑफिसेज हैं जहाँ पर ये प्रिंटिंग चलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो कोई आप या हम नहीं करने वाले हैं, या कोई भी एक कमर्शियल बैंक जो होती है वो ये प्रिंटिंग वाला प्रिंटिंग वाला जो फंक्शन है वो परफॉर्म नहीं करती है। जो नोट प्रिंटिंग है वो सेंट्रल बैंक ही करेगी, ठीक है। तो वो होगा हमारा करेंसी अथॉरिटी में कि ये उनका एक फंक्शन है। फिर उसके बाद में आता है banker to the government. Now हमने देखा कि हमारी जो एक जनरल पब्लिक होती है, जो हाउस होल्ड होते हैं, उनके जो बैंकर होते हैं वो कौन होती है, जो हमारी कमर्शियल बैंक्स होती है, राइट। हमें कोई भी काम होता है तो हम उनके पास जाते हैं, वहां पर अपना काम कर लेते हैं बैंक से रिलेटेड। अब जो गवर्नमेंट है, क्या कभी आपने गवर्नमेंट को देखा, क्या कभी आपने पी एम को देखा कि वो आपके किसी भी एक जो कमर्शियल बैंक है उनमें आ रहे हैं, वहाँ पर उनका काम हो रहा है, या उन कमर्शियल बैंक्स में जो है उनके क्या चल रहे हैं, अकाउंट्स हैं या अकाउंट्स वहाँ पर चल रहे हैं उनके, क्या ऐसी कभी आपने देखा? नहीं देखा, राइट। क्यों नहीं देखा? Because जो गवर्नमेंट होती है उनका जो बैंकर होता है वो कौन होता है, वो होती है हमारी सेंट्रल बैंक, ठीक है। जो कमर्शियल बैंक्स होती है वो हमारी गवर्नमेंट की बैंक्स नहीं होती है। फिर आता है बैंकर्स बैंक एंड सुपरवाइजर। अब यार हमारी बैंक तो हो गई कमर्शियल बैंक, लेकिन उनकी बैंक कौन होगी? उन्हें भी तो कहीं ना कहीं से ये जो डिपॉजिट है और बोरोइंग है वो करनी पड़ती होगी, या उन्हें कौन सुपरवाइज करने वाला है, तो वो हमारी सेंट्रल बैंक करने वाली है, ठीक है। अब इनके अंदर हम देखेंगे और भी जो भी हमारे फंक्शंस हैं, इनके क्या एडवांटेजेस है, ये सब कुछ, ओके।
And then comes ये वाला, तो इसके ऊपर तो मैं कोई भी डिस्कशन नहीं कर रही हूँ, ये हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वाले लेक्चर में, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with our currency authority. Currency को प्रिंट करने की अथॉरिटी सिर्फ हमारी सेंट्रल बैंक के पास है, that is R B I, okay. और कोई भी पर्टिकुलर जो कमर्शियल बैंक्स है हमारी, उनके पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो करेंसी प्रिंट कर सके, okay. So central bank has the sole authority for issue of currency in the country. In India, Reserve Bank of India has the sole right of issuing paper currency notes. किस चीज का सोल राइट है ये समझो, ठीक है। इशूइंग पेपर करेंसी नोट्स, जो करेंसी पेपर करेंसी नोट्स है ना, सिर्फ वो जो आपके कॉइन्स है स्टूडेंट्स, क्या वो पेपर करेंसी है? नहीं, कॉइन में पेपर थोड़ी ना आता है, राइट। तो कॉइन्स जो है वो हमारी आर बी आई नहीं बनाने वाली है। जो आर बी आई है वो क्या करेंगी, वो सिर्फ पेपर करेंसी नोट्स जो हैं उन्हें प्रिंट करती है या उन्हें बनाती है, उन्हें इशू करती है, ठीक है। उसमें भी एक और आप अजम्पशन लो, एक्सेप्ट वन रुपी नोट। जो वन रुपी नोट होते हैं वो भी हमारी आर बी आई इशू नहीं करती। अब आप बोलोगे मैडम वन रुपी नोट तो दिखते ही कहाँ है, वन रुपी के तो कोई नहीं दिखते हैं, राइट। लेकिन ऐसा नहीं है, वन रुपी के नोट भी होते हैं, वो अलग बात है कि अब सर्कुलेशन में नहीं है, लेकिन वो थे तो, राइट। और अभी भी आपको कहीं ना कहीं कभी ना कभी ऐसे मिल भी जाते हैं। हम सोलली ये भी नहीं बोल रहे कि बिल्कुल बंद ही हो गए, कभी मिलेंगे ही नहीं, वो मिल भी जाते हैं। तो वो जो वन रुपी नोट होते हैं वो हमारी आर बी आई इशू नहीं करती है। Now question is, अगर आर बी आई इशू नहीं कर रहा है तो कौन इशू कर रहा है? And the second thing is, अगर आर बी आई सिर्फ पेपर करेंसी नोट इशू कर रहे हैं तो फिर कॉइन्स कौन इशू करते हैं, राइट। तो coins and one rupee notes को इशू कर इशू किया जाता है बाय मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है। तो मतलब कि जो आपका वन रुपी नोट होगा या जो कॉइन्स होंगे उनमें जो सिग्नेचर होने वाला है वो किसका होगा, वो हमारी फाइनेंस सेक्रेटरी का होगा, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से बनता है वो। और जो बाकी के हमारे जितने भी नोट्स होंगे पेपर नोट्स, वो उस पर किसका सिग्नेचर होता है, तो उस पर होते हैं हमारे गवर्नर ऑफ आर बी आई का सिग्नेचर होता है, ओके। अब ये मत बोलना कि सिग्नेचर नहीं होता है, नोट को थोड़ा ध्यान से देखना, आपको सिग्नेचर दिखेगा। वो सिग्नेचर किसका रहेगा, वो रहेगा हमारे आर बी आई गवर्नर का, ओके। एट प्रेजेंट कौन है, वो है हमारे Shaktikanta Das, okay. So the one rupee note bears the signature of finance secretary while other currency notes bear the signature of governor of R B I, okay. So ये बहुत ही इजी सा हमारा एक फंक्शन है करेंसी अथॉरिटी। इससे हमें, वैसे तो हमें पता ही था कि भाई करेंसी जो है वो ऐसे ही खुलेआम तो बनती नहीं है या खुलेआम तो इशू होती नहीं है, कौन उन्हें इशू करता है, इशू करती है हमारी आर बी आई, और आर बी आई से ही पूरा जो करेंसी है वो रेगुलेट होकर आती है, ठीक है। तो इस चीज़ तो ये चीज़ हमें पता थी, लेकिन ये हमने अच्छे से देखी जब हमने अपने फंक्शंस ऑफ सेंट्रल बैंक देखे, ठीक है ना। ये जो करेंसी अथॉरिटी है स्टूडेंट्स, इसके कुछ एडवांटेजेस होंगे कि जो आपकी जो करेंसी है अगर वो सिर्फ और सिर्फ आर बी आई इशू कर रही है तो क्या उसके एडवांटेज हैं। कुछ एडवांटेजेस हैं तभी जो आर बी आई है वो पूरा बर्डन ले रही है, अदरवाइज आर बी आई तो बोल सकती थी ना, वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकती थी ये वर्क सारी बैंक्स के ऊपर कि आप अपने अपने अकॉर्डिंग जो है उसे जो करेंसी है उसे इशू कर लो, लेकिन ऐसा नहीं है। उसका रीज़न क्या है, उसके क्या पर्टिकुलर बेनिफिट्स हैं वो हम देखते हैं, ठीक है। So the advantages of sole authority और नोट इशू विथ आर बी आई क्या है भाई? It leads to uniformity in note circulation. Note circulation का मतलब क्या हुआ? नोट कहाँ सर्कुलेट कर रहा है, सबसे पहली बात तो ये, क्या जो आर बी आई है उन्होंने जो नोट्स हैं वो बना लिए, वो उनके पास रखे, तो क्या वो नोट्स का सर्कुलेशन हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। वो नोट्स का सर्कुलेशन कब हो रहा है? जब आर बी आई ने वो जो पर्टिकुलर नोट्स थे वो बैंक्स को दिए और बैंक्स के थ्रू वो कहाँ आए, जनरल पब्लिक में आए, ठीक है। जो पब्लिक है, जो आपकी जो जनरल पब्लिक है वो डायरेक्टली जाकर सेंट्रल बैंक से तो कोई भी काइंड ऑफ नोट लेती नहीं है, कोई भी काइंड ऑफ करेंसी नहीं लेती है। कहाँ से लेती है भाई जनरल पब्लिक, कहाँ से पैसा लेगी? वो आपकी जो कमर्शियल बैंक्स है उनसे लेगी, ठीक है। तो मतलब कि सेंट्रल बैंक और जनरल पब्लिक के बीच में जो हमारा एक कनेक्टिंग लिंक है वो कौन है? वो है हमारी कमर्शियल बैंक्स, ठीक है। सो कमर्शियल बैंक्स तक पहुंचाया सेंट्रल बैंक ने जो भी मनी था, जो भी अमाउंट था, एंड कमर्शियल बैंक ने जनरल पब्लिक तक पहुंचाया, ठीक है। तो ये जो पूरा कितना सर्कुलेट होना चाहिए मनी एक मार्केट में, वो किसने कंट्रोल करके रखा है? वो कंट्रोल करके रखा है हमारे सेंट्रल बैंक ने। वो जितना अमाउंट देगी कमर्शियल बैंक को, कमर्शियल बैंक उतना ही तो लेंड कर पाएगी, राइट, उससे ज़्यादा तो नहीं कर पाएंगी। तो कितना सर्कुलेशन में आना चाहिए मनी, कितना नहीं आना चाहिए, ये कौन बताता है या ये कौन डिसाइड करता है? तो ये डिसाइड करती है हमारी आर बी आई या फिर central bank of a country, ठीक है। तो जो आर बी आई जब ये चीज़ें करती है या इशू करती है नोट्स को, करेंसी को, तो वो एक काइंड ऑफ यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करके रखती है। ऐसा नहीं कि कभी तो बिल्कुल भी पैसा नहीं दे रहे और कभी इतना दे दिया कि पूछो ही मत, ऐसी काम नहीं करते। वो एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करके रखते हैं कि इतने इतने की रिक्वायरमेंट है, इतना इतना जाना चाहिए सर्कुलेशन में, ठीक है। It gives the central bank power to influence money supply because currency with public is a part of money supply. जो हमारी सेंट्रल बैंक है उन्हें एक पावर मिलती है कि मनी सप्लाई को कंट्रोल कर सके, ठीक है। मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है? मनी सप्लाई का मतलब क्या होता है, हम लोगों ने पढ़ा था कितना जनरल पब्लिक के पास में मनी है या एक मार्केट में जो मनी है वो कितना सर्कुलेट हो रहा है उसे हम मनी सप्लाई बोलते हैं। सो मनी सप्लाई को कौन कंट्रोल कर सकता है? आर बी आई कंट्रोल कर सकती है। कैसे कंट्रोल करती है? तो देखो वेरियस वेरियस टूल्स होते हैं जो कि हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, अपने जो मनी कंट्रोलर वाला जो फंक्शन था उसके अंडर, ठीक है। लेकिन कैसे करती है थोड़ा सा हम ब्रीफ में समझ सकते हैं। देखो जो कितनी नोट्स आने चाहिए मार्केट में, ये किसने डिसाइड किया? आर बी आई ने। अब कितने आने चाहिए उसके अकॉर्डिंग उन्होंने कमर्शियल बैंक्स को जितने देने थे उतने ही दिए। ऐसा नहीं कि अनलिमिटेड अमाउंट में दे रहे हैं वो कोई भी काइंड ऑफ मनी, राइट, या कोई भी काइंड ऑफ जो हमारा अमाउंट है वो। सो, जब वो कंट्रोल कर रहे हैं, जब आर बी आई कंट्रोल कर रही है ये सारी चीज़ें, तो वो जो है मनी सप्लाई को भी कंट्रोल कर सकती है। ओके, जब उन्हें लगेगा कि मार्केट में अभी बहुत ज़्यादा मनी, एक्सेस मनी हो गया है, तो वो मनी को, that is supply को जो है वो कंट्रोल कर लेगी, वो मार्केट में और पैसे नहीं जाने देगी। और जब लगेगा कि अभी मार्केट में जो मनी है उसकी रिक्वायरमेंट है, तो वो मनी इंजेक्ट कर देगी हमारी इकोनॉमी में, ठीक है। तो इस वे से जो हमारी आर बी आई होती है वो मनी सप्लाई को भी कंट्रोल कर सकती है। It enables the government to have supervision and control over the central bank over the central bank with respect to issue of notes. अब देखो हमें क्या पता है कि नोट्स कौन इशू कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल बैंक इशू कर रही है, ठीक है। तो जो गवर्नमेंट है वो भी एक सुपरविजन रख सकती है हमारी सेंट्रल बैंक पे कि कितना आप कैस कितने आप जो है करेंसी आपकी प्रिंट कर रहे हो, कितनी आप इशू कर रहे हो, इस चीज़ को लेकर, राइट। अगर ये जो पर्टिकुलर था आपका, ये जो आ, करेंसी अथॉरिटी थी, अगर वो सारी कमर्शियल बैंक्स के पास में होता तो ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो सकती थी कि गवर्नमेंट जो है या कोई भी एक अथॉरिटी है उन्हें बहुत सारी बैंक्स को देखना पड़ता है कि कैसे सर्कुलेशन चल रहा है। लेकिन अब सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्टिकुलर हमारी बैंक है जो कि नोट्स इशू करती है, तो गवर्नमेंट भी उन पर सुपरविजन रख सकती है, गवर्नमेंट भी देख सकती है कि सब कुछ सही चल रहा है या नहीं। Because ultimately government का भी क्या एम होता है कि जो पूरी उनकी कंट्री है उसका वेलफेयर हो, राइट। तो जो हमारी मनी होता है वो तो एक काइंड ऑफ मैं बोल दूँ कि बहुत ही बेसिक सी चीज़ है कि ये तो होना ही होना अगर एक इकोनॉमी को आपको ढंग से चलाना है तो। तो कितना जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, क्या सबको मिल रहा है, जो मनी है वो नहीं मिल रहा है, ये सारी चीज़ें जो है इस पर सुपरविजन भी कर सकती है हमारी गवर्नमेंट भी, ठीक है। तो मतलब कि ऐसा नहीं है कि सेंट्रल बैंक एक अपेक्स बॉडी, एक सुप्रीम बॉडी है, टॉप मोस्ट बॉडी है तो उनके ऊपर कुछ नहीं है, उनके ऊपर भी है। गवर्नमेंट जो है वो आर बी आई को देख रही है, आर बी आई जो है वो गवर्नमेंट को देख रही है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट के ऊपर भी कुछ नहीं है, ऐसा वाला केस भी नहीं है। जहां पर मॉनेटरी टर्म्स की बात आती है तो आर बी आई जो है वो गवर्नमेंट को भी सुपरवाइज करती है और जो गवर्नमेंट है वो आर बी आई को सुपरवाइज कर रही है, ओके।
So it ensures public faith in the currency system. अब देखो ये जो पर्टिकुलर हमारा एक फंक्शन है कि जो आर बी आई है वही करेंसी जो है वो इशू कर रही है, तो इसके कारण क्या हो रहा है, पब्लिक फेथ जो है वो जनरेट हो रहा है करेंसी सिस्टम में। अब अगर हर कोई प्रिंट करने लगता, हर कोई इशू करने लगता, तो जो जनरल पब्लिक है वो भी ये सोचती कि पता नहीं भाई कौन कब क्या कर ले या कौन सी बैंक में क्या पर्टिकुलर जो है हमारी प्रोसीजर्स आ जाए या रेगुलेशंस ले आए वो अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर जब एक बॉडी है, एक सुप्रीम बॉडी है, तो जो जनरल पब्लिक है वो भी उन पे फेथ कर सकती है, आर बी आई पे कॉन्फिडेंस बता दिखा सकती है कि हाँ अगर आर बी आई काम कर रही है तो अच्छे से काम कर रही है, ठीक है। या फिर कोई भी सेंट्रल बैंक है, अगर दूसरी कंट्रीज में बात करें तो जो भी सेंट्रल बैंक है वो अच्छे से काम कर रही है। ओके, सो ये कुछ एडवांटेजेस हैं हमारे किस चीज़ के, करेंसी अथॉरिटी के। I hope कि ये वाला जो फंक्शन है आप लोगों को अच्छे से क्लियर होगा, ठीक। फिर आता है बैंकर टू the government. नाम से समझ में आ गया ना कि गवर्नमेंट की जो बैंक है वो क्या है भाई, वो है सेंट्रल बैंक, ठीक है। तो अब देखो जो कमर्शियल बैंक्स होती है स्टूडेंट्स, वो हमारे जो भी काम करती है वैसे ही सेम जो गवर्नमेंट है उनके लिए जो सारे सर्विसेज हैं, जो सारे अकाउंट्स वगैरह जो मेंटेन करने हैं वो कौन करेगा, सेंट्रल बैंक। ओके, जैसा हमारा और एक कमर्शियल बैंक का रिलेशन होता है ना, वैसा सेम एक गवर्नमेंट का और एक सेंट्रल बैंक का जो है वो रिलेशन होता है। सेंट्रल बैंक उनके अकाउंट्स मेंटेन करती है, सेंट्रल बैंक गवर्नमेंट के बिहाफ पे पेमेंट करती हैं या कोई भी जो रिसीव करना होता है वो करती है, ठीक है। तो ये सारे काम जो जैसे कि बस यही समझ लो कि आप और एक कमर्शियल बैंक है, वही सेम एक गवर्नमेंट और सेंट्रल बैंक है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर फंक्शन भी किसे करना होता है, हमारी सेंट्रल बैंक करती है, ठीक है। So the Reserve Bank of India acts as an banker, agent and a financial adviser to the central government and all the state governments, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट्स मेंटेन करती है आर बी आई, बल्कि जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है उनके भी जो अकाउंट्स हैं उनके लिए भी जितने भी सर्विसेज वो सब कुछ प्रोवाइड करती है कौन, सेंट्रल बैंक या फिर आर बी आई। ओके, जो हमारी बैंक होती है, जो हमारी सेंट्रल बैंक होती है, वो सिर्फ एक बैंकर ही नहीं बल्कि एक एजेंट और एक फाइनेंशियल एडवाइज़र का रोल भी प्ले करती है गवर्नमेंट के लिए। ओके, वो एज एन एजेंट क्या भैया, जहाँ पर भी जो भी पेमेंट्स करने हैं या एज एन उनकी एजेंट है कि हम गवर्नमेंट के बिहाफ में कौन काम कर रहा है, सेंट्रल बैंक। ओके, और फाइनेंशियल एडवाइजर्स भी देती है कि कहाँ पर किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, आ, जो फाइनेंस से रिलेटेड जो भी एडवाइजरीज है, जो मॉनेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो भी एडवाइजर्स है वो हमारी जो सेंट्रल बैंक है वो प्रोवाइड भी करती है हमारी गवर्नमेंट को। Okay, So as a banker it carries out the following banking businesses of the government, ठीक है। अब एज अ बैंकर वो क्या क्या करती हैं तो वो देखते हैं हम। It maintains a current account for keeping their cash balances. Same जो कमर्शियल बैंक और हमारे बीच में रिलेशन था, अकाउंट बना के रखती है। इन्होंने भी देखो एक करंट अकाउंट बना के रखा है ताकि जो गवर्नमेंट है वो उनके कैश बैलेंसेस रख सके। It accepts receipts and makes payment for the government and carries out the exchange, remittance and other banking operations. देखो गवर्नमेंट के लिए जो हमारी बैंक है उन्होंने पेमेंट किया और उन्होंने जो रिसीट्स है वो एक्सेप्ट की। That means यहाँ पर क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट के बिहाफ पर जो सेंट्रल बैंक है वो काम कर रही है, राइट। सेम जो चीज़ थी वो कमर्शियल बैंक हमारे लिए करती थी, अगर हम उन्हें बोले तो, राइट। अगर आप बोलोगे ही नहीं कमर्शियल बैंक को तो वो आपके लिए थोड़ी ना कुछ करेगी। सेम केस यहाँ पर जो है गवर्नमेंट जो है वो बोल के रखती है भाई कि सेंट्रल बैंक को कि आप ना ये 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 चीज़ें कर लेना, यहाँ यहाँ से आपको एक्सेप्ट करना है, यहाँ यहाँ पे आपको पे करना है, तो ये काम आप कर लेना, ठीक है। तो सेंट्रल बैंक जो है वो गवर्नमेंट के बिहाफ पर काम करती है। It also gives loans and advances to the government for temporary periods. अब हमें लोन कौन देता है? हमें लोन देती है commercial bank, right. Same case government को लोन कौन देगा? तो गवर्नमेंट को लोन देगी जो हमारी सेंट्रल बैंक है वो, ठीक है। That means जो आर बी आई है वो गवर्नमेंट को लोन्स और एडवांसेस भी देते हैं for a temporary period. Temporary period का मतलब क्या हो गया कि कुछ टाइम के लिए, एक शॉर्ट टाइम के लिए, ओके, परमानेंट पीरियड के लिए नहीं कि ऐसे हमने दे दिया लोन और वो हमेशा के लिए हो गया उनका, ऐसा केस नहीं होगा। एक टेम्पररी पीरियड की कभी ना कभी वो जो लोन है वो वापस आना ही है, उसे रीपे करना ही पड़ेगा, okay. So the government borrows money by selling treasury bills to the central bank. Treasury bills जो होते हैं ये क्या होते हैं भाई? ये एक काइंड ऑफ क्या है, सिक्योरिटीज हैं जो कि गवर्नमेंट इशू कर सकती है, ठीक है। तो जो आ, हमारी गवर्नमेंट होती है वो जो लोन्स है वो कैसे बोरो करती है? वो बोरो करती है with the help of treasury bills, ठीक है। ट्रेजरी बिल्स जो है वो सेंट्रल बैंक को सेल करती है। फिर सेंट्रल बैंक उनका क्या करती है उन बिल्स का? सेंट्रल बैंक जो है वो कमर्शियल बैंक को सेल कर देती है, ओके, अब कमर्शियल बैंक इनका क्या करेगी? तो कमर्शियल बैंक जो जनरल पब्लिक होती है उसे सेल कर देती है ये बिल्स, ओके। तो जब भी टाइम आएगा तो उन्हें वापस रीपेमेंट भी मिल जाएगा, राइट। जब गवर्नमेंट वापस जो है उनके मनी जो है वो अगर वापस जब देंगी तो सिंपल सी चीज़ है, वो वापस सेंट्रल बैंक के पास आएगा, सेंट्रल बैंक इनको दे देगी और ये पब्लिक को दे देंगे, ओके। सो जो सेंट्रल बैंक होती है वो कमर्शियल बैंक की हेल्प से भी ये जो हमारे बिल्स हैं वो सेल कर देती है पब्लिक को, या फिर ये डायरेक्टली भी पब्लिक को सेल कर सकती है, ओके।
डिपेंडिंग ऑन देम कि उन्हें कैसे करना है वो कर लेते हैं। ओके, जैसे कि बाकी सिक्योरिटीज़ कैसे चलती है, जो हमारे शेयर्स हैं, डिबेंचर्स हैं, वो कैसे वर्क करते हैं, सेम वे में जो ये हमारे ट्रेजरी बिल्स हैं वो भी वर्क करते हैं। ठीक है, सो ट्रेजरी बिल्स का I hope कि आप लोगों को ये पूरा जो साइकिल है वो समझ में आ गया कि कहाँ से आए, कहाँ गए, क्या हुआ ये। अब गवर्नमेंट जो है वो डायरेक्टली पब्लिक को सेल नहीं करती है, गवर्नमेंट क्या करती है, government with the help of these banks वो जो ट्रेजरी बिल्स हैं वो पब्लिक तक पहुंचा देती है। ओके, एंड जो जनरल पब्लिक होती है ना वो भी जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं उन्हें परचेज कर ही लेते हैं। रीजन कि वहाँ पर ना थोड़ी सिक्योरिटी वाली बात है कि गवर्नमेंट है तो वो तो हमें धोखा नहीं देगी, गवर्नमेंट जो है वो तो रीपे कर ही देंगी। ऐसा कभी कभी होता है ना कि कोई कोई सी कंपनीज में हमने अपने शेयर्स खरीद के रखे हो या किसी भी काइंड ऑफ सिक्योरिटी को खरीद के रखा हो और पता चले कि वो कंपनी जो है वो फ्रॉड निकल गई या फिर वो जो कंपनी है उसका दिवाला निकल गया, राइट, वहाँ पे बेड डेट्स बहुत ज़्यादा हो गए, तो अब वहाँ पे जो है हमारे जो वापस मनी है वो हमें मिलने को कोई चांसेस नहीं है। ऐसे केसेस होते हैं। लेकिन जब गवर्नमेंट का नाम आ जाता है तो वो अलग सा ही एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि नहीं गवर्नमेंट है तो वो रीपे ज़रूर कर देंगी, राइट। तो वो जो ट्रेजरी बिल्स हैं वो सक्सेसफुल भी होते हैं। सो एज अ बैंकर जो हमारी सेंट्रल uh, बैंक है वो गवर्नमेंट के लिए एज अ बैंकर क्या क्या काम करती है, I hope so कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखो ज़्यादा यहाँ पे समझने वाला कुछ है ही नहीं, सिंपल सी चीज़ है। जो कमर्शियल बैंक हमारे लिए है वही सेम सेंट्रल बैंक जो है वो गवर्नमेंट के लिए। ओके, फिर अगर एज एन एजेंट हम बात करें तो सेंट्रल बैंक क्या करेगी भाई? So as an agent the central bank also has the responsibility of managing the public debt. ठीक है, अब पब्लिक डेप्ट जो है जो हमारी गवर्नमेंट को मेंटेन करना होता है वो गवर्नमेंट के बिहाफ में कौन मेंटेन कर रहा है, तो वो मेंटेन कर रही है हमारी सेंट्रल बैंक। ओके, फिर एज अ फाइनेंशियल एडवाइजर क्या काम कर रही है भाई हमारी central bank? So as a financial adviser the central bank advises the government from time to time on economic, financial and monetary matters. Now एक चीज़ तो हमें पता है ना कि जो भी बैंक में जो भी वर्कर्स होते हैं, जो बैंकर्स होते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ से बहुत ज़्यादा थोरो होते हैं कि एक इकोनॉमी में क्या कंडीशंस चल रही है, क्या सिचुएशंस चल रही हैं, क्या पर्टिकुलर मॉनेटरी सिस्टम में चल रहा है, ये सारी चीज़ें उन लोगों को अच्छे से पता होती है। तो जो सेंट्रल बैंक है भाई वो तो एकदम सुप्रीम लेवल वाली है, तो ऑब्वियस सी चीज़ है कि वहाँ के जो भी लोग होंगे या वहाँ के जो हमारे गवर्नर हैं उन्हें इस इकोनॉमी की पूरी जो मॉनेटरी सिस्टम है उसके बारे में एक एक चीज़ें पता होंगी, राइट। तो जब ये सब कुछ उन्हें पता होता है तो वो जो है एज एन एडवाइज़र गवर्नमेंट को एडवाइस करती है कि क्या क्या पर्टिकुलर सिचुएशंस हैं जो कि हमारी इकोनॉमी में चल रही है।
एंड उन सिचुएशंस को देखते हुए जो गवर्नमेंट है वो उनके फर्दर कोई भी डिसीजंस लेती हैं, ठीक है। सो ये हमारी जो सेंट्रल बैंक है वो गवर्नमेंट के लिए क्या क्या काम करती है, I hope कि आप लोगों को क्लियर होगा। वो एक बैंकर भी बन गई, वो एक एजेंट भी बन गई और वो एक फाइनेंशियल एडवाइजर भी बन गई है। Okay, so I hope students कि ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से क्लियर होगी। फिर आता है हमारा नेक्स्ट वाला, that is bankers bank and supervisor. अब देखो यार, जो सारी बैंक्स हैं उनको भी तो एक कोई सुप्रीम बॉडी चाहिए, राइट। कैसे वर्क करेंगी, कैसे वर्क करना है, कितना जो कैश है वो रिजर्व रखना है, कितना हमें लेंड करना है, किसके रूल्स एंड रेगुलेशंस मानना है, इन सब के लिए एक कोई बॉडी होनी चाहिए ना। तो उन सारी जो डिफरेंट डिफरेंट छोटी छोटी बैंक्स हैं उनका जो बैंक है वो कौन है, वो है हमारी सेंट्रल बैंक, राइट। जैसे कि स्कूल होता है, राइट, तो स्कूल में एक क्लास को मैनेज करने के लिए क्या चाहिए, एक टीचर चाहिए, है ना। सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो क्या हो गए, वो हो गई हमारी अलग अलग बैंक्स। अगर हम सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स को छोड़ दें, कोई भी एक टीचर ना हो उनके पास में, तो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मस्ती चल रही है, कहीं पर लग, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, किसी को किसी की सुननी नहीं है, सब अपने अपने मन की करेंगे और बहुत ज़्यादा हौश पौश मचा हुआ है क्लास में, राइट, बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस। तो सेम केस यहाँ पर भी होगा। अगर इतनी सारी जो बैंक्स हैं हमारी उनको कोई एक सुपरवाइज करने वाला नहीं है तो क्या होगा, इन सारी बैंक्स के बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस मचा हुआ होगा, राइट, कि ये नहीं, एक बोलेगा कि ऐसा होना, एक बोलेगा कि नहीं ऐसा होना, राइट। अब देखो जो क्लास है वहाँ पर तो एक ऐसा कोई ऐसा मोटिव बहुत कम होता है कि नहीं हमें टॉप ही मारना है, है ना, होता है, लेकिन वो कुछ बच्चों में होता है, पूरी क्लास में नहीं होता। और वो कुछ के बीच में कंपटीशन चलता रहता है, तो वो कंपटीशन भी ना ऐसा साइलेंट कंपटीशन चलता है, बोल बोल के थोड़े ना करते हैं, ऐसे साइलेंटली कंपटीशन चलता है कि हमने जो पढ़ा है हम उसे नहीं बताएंगे, उसने जो पढ़ा है वो हमें नहीं बताएगा, हम अपनी नोटबुक उसे नहीं देंगे, ये सारी चीज़ें चलती है, राइट। लेकिन अगर मैं उसे थोड़ा सा अपने मार्केट के टर्म्स में और यहाँ पे बात करूँ तो बैंक्स के बीच में अगर कॉम्पिटिशन चलेगा तो हर एक बैंक क्या सोचेगी कि वो उनका प्रॉफिट इंक्रीज करे, राइट। हमें पता है कि कमर्शियल बैंक का जो मोटिव होता है वो क्या होता है, प्रॉफिट अर्न करना, राइट। तो हर एक बैंक सोचेगी कि उनका प्रॉफिट इंक्रीज करे। अब कुछ बैंक्स जो लॉयल होंगी, जो अच्छे से वर्क कर रही होंगी, वो एक सही पाथ पर चलेंगी और फिर प्रॉफिट अर्न करेंगी। लेकिन कुछ बैंक्स जो हैं अगर उनसे प्रॉफिट अर्न नहीं करते बनेगा तो वो क्या करेंगे, वो कुछ इलीगल कामों से जो ये प्रॉफिट है वो अर्न करती जाएंगी और इस कंपटीशन में सब्सटेन करने की आ, सोचेंगी, राइट, या पूरी उस चीज़ में सक्सेस पालेंगी कि हाँ वो अच्छे से सस्टेन कर पा रही है। अगर ये सिचुएशन कब होती, अगर सेंट्रल बैंक नहीं होती, कोई उन्हें रूल करने वाला नहीं होता, कोई उन्हें देखने वाला नहीं होता या उन्हें किसी का डर नहीं होता, तो वो ये सारी चीज़ें होती बिल्कुल मार्केट में, राइट। लेकिन हमारे पास में एक सेंट्रल बैंक है जो कि उन सारी बैंक्स को क्या करती है, मैनेज करती है। जैसे कि अगर एक टीचर आ जाए तो पूरी क्लास चुप हो जाएगी, वैसे ही अगर एक सेंट्रल बैंक आ गई तो जो सारी जो सारी कमर्शियल बैंक है वो क्या हो गई, वो चुप हो गई, शांत हो गई। वो सिर्फ और सिर्फ जो एक सेंट्रल बैंक है उनके इंस्ट्रक्शंस को मान रही है और फिर अपना काम कर रही है, राइट। तो बस वैसे ही यही जो है बैंकर्स बैंक का मतलब यही हुआ कि जो डिफरेंट डिफरेंट बैंक है उनकी एक बैंक। ओके, now वापस अगर इस कंसेप्ट पर आए हम बैंकर्स बैंक, तो देखो जैसे हमने देखा कि गवर्नमेंट की बैंक होती है, ओके, वैसे ही बैंक की भी बैंक होती है। जे अब वही सेम रिलेशन देखना जो हमारा और एक कमर्शियल बैंक का रिलेशन है, वही सेम रिलेशन किसका होता है, एक कमर्शियल बैंक का और एक सेंट्रल बैंक का। कमर्शियल बैंक्स जो होती है वो एक पब्लिक, जो भी एक पर्सन होता है, एक इंडिविजुअल होता है, उसके अकाउंट्स को मैनेज कर रही है। तो जो सेंट्रल बैंक है वो भी क्या कर रही है, ये जो डिफरेंट डिफरेंट कमर्शियल बैंक्स है ना, इनके अकाउंट्स को मैनेज कर रही है, ठीक है। हर एक कमर्शियल बैंक का अकाउंट होता है सेंट्रल बैंक के साथ में, और जो सेंट्रल बैंक होती है वो एज अ बैंकर उन सारी बैंक्स के लिए एज अ बैंकर वर्क करती है, and also as an supervisor, वो उन्हें सुपरवाइज भी करती है टाइम टू टाइम, हर एक डिफरेंट डिफरेंट जो भी पर्टिकुलर कंसेप्ट हो या टॉपिक हो उस पर, कि इस पर्टिकुलर केस में हमें ऐसा करना है या ऐसा करना है या वैसा करना है, ये सारी चीज़ों पर जो है हमारी जो सेंट्रल बैंक होती है वो हमारी कमर्शियल बैंक्स को सुपरवाइज भी करती है। Okay, so there are number of commercial banks in a country. There should be some agency to regulate and supervise their proper functioning. Okay, वही चीज़ जो अभी मैंने स्टूडेंट और टीचर के एग्जाम्पल से बताई वही यहाँ पर हम वापस देख रहे हैं। Being the apex bank, the central bank R B I acts as the banker to other banks. Okay. So as a bankers to bank, the central bank functions in three capacities. अब bankers bank है तो उनकी तीन पर्टिकुलर हम और क्या देख सकते हैं, तीन पर्टिकुलर हम फीचर्स देख सकते हैं या उनके तीन पर्टिकुलर फंक्शंस देख सकते हैं। क्या है ये? Custodian of cash reserve, lender to the last resort and clearing house. Okay, अब ये तीनों क्या होते हैं इन्हें हम देखते हैं, इनका हम मतलब समझते हैं। ओके, सो सबसे पहले आया क्या हमारा कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व। अब कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व का मतलब क्या है स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद होगा हमने जो इसके पहले वाला लेक्चर पढ़ा था उसमें हमने मनी क्रिएशन पढ़ा था, उसमें हमने एक कंसेप्ट पढ़ा था, क्या था वो? सी आर आर। ये क्या होता है? तो ये होता है हमारा कैश रिजर्व रेशियो, राइट। ये जो सी आर आर होता है, राइट, ये एक बैंक को किसके साथ में मेंटेन करके रखना पड़ता है? एक सेंट्रल बैंक के साथ में।
right. मतलब कि जितना भी कैश है उसका जो भी पर्टिकुलर रेशियो जो है, जो कि एक सेंट्रल बैंक ने डिफाइन करके रखा है, उतना जो अमाउंट है वो एक जो कमर्शियल बैंक होती है वो सेंट्रल बैंक के साथ में उस अमाउंट को रखती है, ठीक है। तो कस्टोडियन ऑफ कैश रिजर्व का मतलब क्या हुआ? कस्टोडियन का मतलब क्या हो गया? तो इसका मतलब हो गया कि उनके पास में अपना जो है वो सामान रखा हुआ है भाई सेफली, राइट। अब बैंक का जो पर्टिकुलर मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है वो क्या होती है? वो होती है money, that is cash, right. तो जो बैंक का, कमर्शियल बैंक का जो कैश है वो किसने रख के रखा है? सेंट्रल बैंक ने रख के रखा है। तो जो हमारी कमर्शियल बैंक्स हैं उनके लिए, उन्हें जब भी रिक्वायर्ड होगा कैश की, तो वो सेंट्रल बैंक को बोल सकती है कि हमारा जो पैसा हमने आपके साथ में रखा है वो हमें रिटर्न कर दीजिए। तो ये जो सेंट्रल बैंक है ये उन्हें वापस रिटर्न कर देंगी जब भी रिक्वायर्ड होगा एक कमर्शियल बैंक को, ठीक है। जो हमारी सेंट्रल बैंक है वो as an custodian of cash reserve act कर रही है हमारी कमर्शियल बैंक्स के लिए, कि वो जो है हमारी जो सेंट्रल बैंक है वो उनका जो एक्सेस अमाउंट है वो उनके पास में, सेंट्रल बैंक के पास में सेफली रखा हुआ है। ओके, सो ये जो कैश रिजर्व वाला ये जो सी आर आर है, कैश रिजर्व रेशियो, इसे हम वैसे तो हमारे नेक्स्ट वाले लेक्चर में अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन इसका एक ब्रीफ सा मतलब तो आप लोगों को पता ही होगा कि ये एक ऐसा रेशियो होता है या ये वो परसेंटेज होता है जो कि सेंट्रल बैंक बोलती है हर एक कमर्शियल बैंक को कि इतना परसेंट ऑफ your deposit जो है आप हमारे साथ में आपका जो प्रॉफिट है वो रखो, ठीक है, सॉरी जो कैश है वो रखो। ओके, जैसे कि मान लो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ जो है वो एज अ डिपॉजिट रखे हैं एक कमर्शियल बैंक में, और जो हमारी रिजर्व बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला है कि इसका टेन परसेंट जो है, ठीक है, या फिर मान लो फाइव परसेंट जो है, that is five percent कितना हो जाएगा इसका, वन थाउजेंड हो जाएगा। तो one thousand rupees as an reserve ये किसके साथ में रखने को बोल रहे हैं, खुद के साथ में, that is central bank के साथ में रखने को बोल रहे हैं। ओके, सो ये जो है जब भी एक कमर्शियल बैंक को रिक्वायर्ड होगा तो वो ये थाउजेंड रुपीज दे सकती है एक सेंट्रल बैंक को, ठीक। So commercial banks are required to keep a certain proportion of their deposits known as cash reserve ratio or C R R with central bank, ठीक है। In this way, central bank acts as the custodian of cash reserve for commercial banks, ठीक है। अब कैसे ये सब कुछ हुआ ये मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर ही दिया है एंड I hope कि आप लोगों को क्लियर भी है, ठीक है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट वाला, that is lender to the last resort. अब lender to the last resort का मतलब क्या है ये समझो। देखो बहुत ही सिंपल से एग्जाम्पल लो, हमें कभी भी रिक्वायरमेंट होती है किस चीज़ की, पैसों की, ठीक है। हमें कैश चाहिए, हमें मनी चाहिए। जो पॉकेट मनी दी थी ना वो भी ख़त्म हो गई है, ठीक है। जो पापा ने पॉकेट मनी दी थी वो ख़त्म हो चुकी है। अभी भी कोई ऐसी रिक्वायरमेंट है कि वो हमें पूरी करनी ही है। हमने सारे हमारे जितने भी सोर्सेज से सब दूर से देख लिया, कोई भी हमें नहीं दे रहा मनी, ठीक है। हमने मम्मी से बहुत बोल दिया कि दे दो मम्मी, नहीं दे रही वो, उन्होंने मना कर दिया। हमने अपने सिबलिंग से बोल दिया, वो लोग भी नहीं दे रहे। हमने अपने फ्रेंड से पूछ लिया, वो लोग भी नहीं दे रहे। हमने सारे सोर्सेज में देख लिया कि कोई भी हमें जो है मनी देने के लिए रेडी नहीं है। तो अब रिक्वायरमेंट तो है और नेसेसिटी भी है, लेना ही पड़ेगा। अगर नहीं मिले मुझे कहीं से भी मनी तो काम जो है वो मेरा नहीं हो पाएगा, ठीक है। और वो करना ज़रूरी है, अभी के अभी करना ज़रूरी है। तो अब मेरे पास में एक इकलौता ऑप्शन क्या बचा कि मैं जाऊं पापा के पास में कि पापा मुझे ना चाहिए भाई पैसे, राइट। तो अब जो मेरे लेंडर टू लास्ट रिसोर्ट है वो कौन है, वो है मेरे पापा, राइट। कि वो मेरे एक लास्ट रिसोर्ट है, अगर मुझे वहां से भी मना कर दिया तो मुझे कहीं से भी नहीं मिलने वाला है। लेकिन मैं उनके पास गई, उसके पहले मैंने सब दूर देख लिया कि मैं ये सोच रही थी यार उनके पास जाने से बच जाऊं, लेकिन देखो किसी ने मेरी हेल्प ही नहीं की, किसी ने मुझे नहीं दी, राइट। तो मुझे आखिरकार उनके पास जाना ही पड़ा, ठीक है। तो यही सेम केस आप किसका देख रहे हो, मैं मेरी जगह पर आप रखो एक कमर्शियल बैंक को, और जो हमारे पापा हैं उसकी जगह पर किसे रखो, उनकी जगह पर रखो आप सेंट्रल बैंक को, ठीक है। अब मैं एक कमर्शियल बैंक हूँ, ठीक है। अब एक कमर्शियल बैंक को कैश की रिक्वायरमेंट है। कमर्शियल बैंक ने सबसे पूछ लिया, जो डिफरेंट डिफरेंट और भी बैंक्स थी उनसे भी पूछ लिया कि क्या वो लेंड कर देंगे क्या उन्हें मनी कुछ टाइम के लिए। तो जो डिफरेंट डिफरेंट जो भी उनकी बैंक्स थी, जो दूसरी कमर्शियल बैंक्स थी, उन्होंने मना कर दिया कि नहीं हम नहीं लेंड करेंगे आपको। तो अब एक जो कमर्शियल बैंक है उसका जो लेंडर टू लास्ट रिसोर्ट है वो कौन है, वो है हमारी सेंट्रल बैंक। अब इस कमर्शियल बैंक को सेंट्रल बैंक के पास में जाना पड़ेगा कि आप हमें जो है मनी दे दीजिए कुछ टाइम के लिए, हम आपको वापस रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो हमारी जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने पूरी सिचुएशन देखी और अगर लगा तो जो एक कमर्शियल बैंक है उन्हें मनी लेंड कर दिया, ठीक है। तो एक कमर्शियल बैंक के लिए जो लास्ट रिसोर्ट था वो कौन थी, वो थे हमारे कमर्शियल बैंक, राइट। तो इस पर्टिकुलर वे में जो हमारे लेंडर टू लास्ट रिसोर्ट है, I hope कि ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जैसे आ, ये बोल दो कि बैंक के जो पापा हैं वो कौन है, वो है सेंट्रल बैंक, ठीक है। तो अब जो पापा होते हैं उनके पास हम लास्ट में ही जाते हैं कि हमें कुछ भी रिक्वायरमेंट है, आप हमें और एक्स्ट्रा मनी दो। तो बस वही चीज़ की है, जो एक कमर्शियल बैंक है वो सब दूर से हार जाती है, सब दूर से ट्राई कर लिया कुछ नहीं हो रहा, तो अब पापा के पास ही जाना पड़ेगा, ठीक है। सो वही है हमारा lender to the lender of the last resort, ठीक है। So when commercial banks fail to meet their financial requirements from other sources, that is in case of financial emergency, they approach the central bank to give loans and advances as lender of the last resort, ठीक है। जो मैंने इतनी सारी जो आपको इतना सब कुछ एग्जाम्पल दिया, जो बोली वही सेम यहाँ पे है कि सारी जगहों से देख लिया, कहीं से भी उन्हें अगर मनी नहीं मिल रहा है, लोन नहीं मिल रहा है, तो वो सेंट्रल बैंक के पास जाएंगे as in lender of the last resort और उनसे जो है हेल्प मांगेगी या उनसे बोलेगी या हमें लोन्स दे दीजिए, ठीक है। Central bank assist these banks through discounting of approved securities and bills of exchange. Now देखो स्टूडेंट्स, हम लोग जाएं किसी भी एक कमर्शियल बैंक के पास में लोन लेने, तो क्या हमें कोई भी लोन ऐसे बिना किसी भी सिक्योरिटी के दे देते हैं क्या? नहीं देते, राइट। वो बोलेंगे आप कोई कोलेट्रल रखिए, राइट, या कुछ भी ऐसा बताओ कि जिसके थ्रू अगर ये जो पर्टिकुलर मनी है वो मैंने एक वापस रिटर्न नहीं किया तो जो कमर्शियल बैंक है वो कहीं ना कहीं से तो इस पर्टिकुलर मनी को ले ही सके, राइट। तो सेम केस क्या होता है कमर्शियल बैंक और सेंट्रल बैंक के बीच का रिलेशनशिप। ऐसा नहीं है कि वो बैंक है इसलिए हमारी सेंट्रल बैंक बोलेगी चलो ठीक है तुम फ्री में ले लो, बिल्कुल नहीं। उस पर्टिकुलर कमर्शियल बैंक पर भी विश्वास नहीं करने वाली है हमारी सेंट्रल बैंक। क्या पता अगर उन्होंने रिटर्न नहीं किए तो क्या भरोसा भाई, नहीं किए, ऑप्शन ये तो पर्टिकुलर चीज़ तो हो सकती है ना। तो इसलिए जो हमारी सेंट्रल बैंक होती है वो भी कुछ सिक्योरिटीज़ के अगेंस्ट या कोई भी बिल्स ऑफ एक्सचेंज के अगेंस्ट जो है, जो हमारी कमर्शियल बैंक होती है उन्हें मनी लेंड कर देती हैं। ओके, सो ये चीज़ भी याद रखना कि सेंट्रल बैंक जो होती है वो भी फ्री में जो है लोन नहीं देने वाली है, ठीक है। So lender of the last resort, I hope कि आप लोगों को ये पर्टिकुलर जो कंसेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। वैसे तो स्टूडेंट्स हर एक फंक्शन, हर एक जो आपका कंसेप्ट होता है सब कुछ इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ये जो lender of the last resort है इसे थोड़ा अच्छे से पढ़ना, because पता नहीं क्यों ये थोड़े ना जो हमारे एग्जामिनर्स होते हैं उनका थोड़ा मतलब जो हमारा क्वेश्चन पेपर बनाता है उनका ना थोड़ा सा फेवरेट काइंड ऑफ क्वेश्चन होता है कि lender of the last resort से क्या मतलब है। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ये बिल्कुल आने ही वाला है आपके एग्जाम में, लेकिन इसके चांसेस बहुत हैं कि ये आ सकता है, because ये मैंने देखा है, कंटिन्यूस देखा है कि ये lender of the last resort पूछा जाता है। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप दूसरी चीज़ें भूल जाओ पढ़ना या बोल दो कि मैम ने बोल दिया कि हम सिर्फ यही पढ़ेंगे, ऐसा भी नहीं है। देखो इसके चांसेस हैं कि ये आ सकता है, लेकिन श्योरिटी तो मैं भी नहीं दे सकती क्योंकि मैंने खुद ने पेपर नहीं देखा है आप लोगों का। ओके, सो इसे भी अच्छे से पढ़ना है और दूसरी चीज़ों को भी अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। फिर आता है हमारा जो थर्ड वाला फंक्शन है बैंकर्स बैंक वाला, वो क्या है, clearing house. Now clearing house से अब हम क्या मतलब समझ रहे हैं? देखो स्टूडेंट्स, जो हमारी सेंट्रल बैंक है वो किसके लिए बैंक है? वो सारी जितनी भी कमर्शियल बैंक है सबके लिए बैंक है, राइट। मतलब कि जितनी भी कमर्शियल बैंक्स है सबका अकाउंट किसके साथ में है? हमारी सेंट्रल बैंक के साथ में। ओके, now अगर जो दो सेंट्रल दो कमर्शियल बैंक ले लो, मान लो ए और बी, ठीक है। अब ए ने कुछ बोरो किया था बी से, ओके, अब क्या करना है भाई, ए को वापस रिटर्न करना है बी को, तो ये जो पर्टिकुलर बोरोइंग और वापस जो रिपेइंग है, ये काम वापस ए ना करके कौन कर सकता है? सेंट्रल बैंक भी कर सकती है। सेंट्रल बैंक के पास में सबके जो हैं अकाउंट्स हैं, तो सेंट्रल बैंक जो है वो ये जो सारे अलग अलग जो डिस्प्यूट्स होते हैं उन्हें वो क्लियर कर सकती है, उन्हें वो एकदम मेंटेन करके रख सकती है, ठीक है, कि उनके पास में सारे अकाउंट्स है, कहाँ पर कितना डेबिट करना है कितना क्रेडिट करना है, वो अपने अकॉर्डिंग करके सबके जो पर्टिकुलर अकाउंट्स है उनको स्टेबल रख सकती है। ओके, सो ये होता है क्लियरिंग हाउस का मतलब। So as central bank holds the cash reserves of all the commercial banks, it becomes easier and more convenient for it to act as their clearing house. ठीक है, all commercial banks have their accounts with the central bank, ये चीज तो हमें पता ही है। Therefore the central bank can easily settle claims of various commercial banks against each other by making debit and credit entries in their account. ठीक है, यही चीज जो अभी मैंने बोली कि अगर कोई भी डेबिट या क्रेडिट करना है तो वो जो हमारी सेंट्रल बैंक है वो कर सकती है, और जितने भी क्लेम्स हैं एक बैंक के दूसरे बैंक के अगेंस्ट वो सारे जो क्लेम्स हैं वो सेटल कर सकती है सेंट्रल बैंक। ओके, रीजन कि सेंट्रल बैंक के पास में सबके अकाउंट्स हैं तो वो आराम से देख सकते हैं कि भाई कहाँ पे किस चीज़ को डेबिट करना है किस चीज़ को क्रेडिट करना है, और वो सारी जो बैंक्स हैं उनके बीच के जो रिलेशनशिप है उन्हें भी अच्छे से स्टडी कर सकती है और मेंटेन करके रख सकती है हमारी जो सेंट्रल बैंक होती है। ठीक है, because central bank को पता होता है कि कहाँ से कब कहाँ पे क्या ट्रांजेक्शन हो रहा है। ओके, सो ये होता है हमारी क्लियरिंग हाउस का मतलब। I hope कि आप लोगों को क्लियर होगा। Now students, हम लोगों ने एज मैंने पहले ही बता दिया था कि तीन फंक्शंस जो थे वो कंप्लीट कर लिए। कौन कौन से? एक था हमारा करेंसी अथॉरिटी, फिर था हमारा banker to the government and then था हमारा बैंकर्स बैंक, राइट। तो ये तीनों फंक्शंस हमने कंप्लीट कर लिए अपनी सेंट्रल बैंक के, एंड I hope कि आप लोगों को ये तीनों फंक्शंस अच्छे से क्लियर भी हैं। नाउ जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम अपना फोर्थ वाला फंक्शन जो था मनी कंट्रोलर वाला वो पढ़ेंगे। ओके, उस पर बेस्ड मैंने उस पर सोलली मैंने एक लेक्चर इसलिए बनाया है because वो एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है, उसने समझना भी ज़रूरी है एंड वो थोड़ा सा लेंदी भी है, तो इसलिए अगर इसके साथ में मैं पूरा मिक्स कर देती तो ये बहुत ज़्यादा लेंदी वीडियो बन जाता, इसलिए उसे हमने अलग से लिया है। ठीक है, सो I hope कि इतने फंक्शंस आप लोगों को अच्छे से क्लियर है और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में हमारे नेक्स्ट वाले फंक्शन मनी को मनी कंट्रोलर वाले फंक्शन के साथ में। Okay, thank you.